नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, LT GRADE के छात्रों को आज ज्वाइनिंग लेटर नहीं मिल पाएगा। जैसा कि आप सबको मालूम है कि बेसब्री से ज्वाइनिंग लेटर का इंतज़ार हो रहा था, एक एक पल का टाइम भी छात्रों के लिए पास बिता पाना मुश्किल हो रहा था, लेकिन यह एक अच्छी न्यूज़ नहीं है। आज के समाचार पत्रों में आपको यह न्यूज़ मिल जाएगी, लेकिन इसका कारण क्या है वो वहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया है। तो कारण को जानेंगे इस वीडियो में। ये देखिए, समाचार पत्रों में यहाँ पे लिखा हुआ है कि माध्यमिक शिक्षकों को आज नहीं मिलेगा नियुक्ति पत्र। प्रदेश के राजकीय माध्यमिक कॉलेजों में LT GRADE शिक्षकों का चयन हुआ है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से लिखित परीक्षा उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने के लिए ऑनलाइन आवेदन लिया था, लिया जा चुका है। तैंतीस सौ सत्रह अध्यापकों को नियुक्ति पत्र शुक्रवार को देने की तैयारी थी, लेकिन उसे टाल दिया गया है। अपर शिक्षा निदेशक राजकीय अंजना गोयल ने बताया कि शुक्रवार को माध्यमिक शिक्षा विभाग वेबसाइट से नियुक्ति पत्र निर्गत नहीं होगा, इसके लिए जल्द ही नई तारीख घोषित की जाएगी। अभी LT GRADE हिंदी विषय का सत्यापन चल रहा है और सामाजिक विज्ञान विषय का परिणाम आना शेष है। तो देखिए, आपको यहाँ से कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, ये आपके मतलब की न्यूज़ नहीं है, ये तो बस लास्ट में ऐसे ही लिख दिया गया है कि स्थिति क्या है। आपकी न्यूज़ यहीं पर समाप्त हो जाती है कि घोषणा कर दी गई। आप इससे कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए कि इसका भी कोई रोल है इस नियुक्ति पत्र को जारी ना करने में। अन्य समाचार पत्रों में भी सेम चीज़ वही लिखी हुई है कि 16 तारीख को अपॉइंटमेंट लेटर नहीं दिया जा रहा है और जल्द ही नई डेट जारी की जाएगी, लेकिन इसमें कहीं रीज़न नहीं लिखा हुआ है आखिर क्यों, क्यों लेट किया जा रहा है, क्यों नई डेट दी जाएगी, क्या कारण है, वो यहाँ पे स्पष्ट नहीं किया गया है। ये चीज़ विक्की खान जी ने स्पष्ट की है। कल ही इनका मैसेज आ गया था, लेकिन जब तक समाचार पत्रों में बात ना आ जाए तब तक यकीन नहीं हो रहा था कि आखिर जब 16 तारीख की डेट दी गई थी तो उसको कैसे चेंज कर दिया जा सकता है। तो आइए विक्की खान जी का मैसेज देख लेते हैं। उन्होंने बिल्कुल क्लियर कट में रीज़न स्पष्ट किया है और वो रीज़न भी आपको बताते हैं कि आखिर क्यों नियुक्ति पत्र नहीं दिया जा रहा है। ये देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि LTGIC के समस्त प्रतियोगी छात्र भाई एवं बहनों को अवगत कराना चाहता हूं कि 16 अक्टूबर को नियुक्ति पत्र देने के कार्यक्रम को आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम के समय न दे पाने के कारण LTGIC के 16 अक्टूबर के नियुक्ति पत्र देने के कार्यक्रम को अस्थायी तौर पर कुछ दिनों के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। तो यह है मुख्य कारण कि मुख्यमंत्री जी 16 अक्टूबर को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को समय नहीं दे पा रहे हैं, तो इसलिए इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा दिया गया है।
और आगे इसमें लिखा है, आदरणीय मुख्यमंत्री जी के कार्यक्रम में मौजूदगी के लिए शिक्षा निदेशालय द्वारा समय मांगने का प्रयास किया जा रहा है। 19 अक्टूबर से 22 अक्टूबर के बीच निदेशालय द्वारा आदरणीय मुख्यमंत्री जी के मौजूदगी के लिए समय मांगा जा रहा है। अगर मुख्यमंत्री जी का कार्यक्रम के लिए समय मिलता है तो ठीक है, अन्यथा उप मुख्यमंत्री माननीय दिनेश शर्मा जी के द्वारा नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को संपन्न कराया जाएगा। इसलिए आप सभी प्रतियोगी छात्र भाई बहन बिल्कुल परेशान ना हो। आने वाले सप्ताह में आप सभी चयनित भाइयों को नियुक्ति पत्र निदेशालय द्वारा उपलब्ध करा दिया जाएगा। एक बात और बताना चाहूँगा कि एल कला सहायक अध्यापक पद हेतु चयनित सभी अर्हता धारियों की फ़ाइल महिला एवं पुरुष निदेशालय जा चुकी है और आने वाले सप्ताह में उनका विद्यालय चुनाव के लिए पोर्टल खोल दिया जाएगा। इसलिए एल कला के चयनित अर्हताधारी परेशान ना हो। प्रतियोगी मोर्चा बेरोजगारी की लड़ाई लगातार लड़ता रहेगा और बस आप सब लोगों का साथ और विश्वास चाहिए। हर जंग को हम जीतेंगे। तो यहाँ पे विक्की खान जी ने क्लियर कर दिया है कि ये सब केवल एक राजनीति के तहत किया जा रहा है, राजनीतिक लाभ के लिए किया जा रहा है, उपचुनाव सर पर है। तो जो ज्वाइनिंग लेटर बांटने की प्रक्रिया है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की, वो आज मुख्यमंत्री जी कर रहे हैं। इसके लिए उन्होंने उनका समय नहीं मिल पाया है तो इसको दो चार दिन आगे बढ़ा दिया गया है। और उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं कि मुख्यमंत्री जी का समय मिल जाएगा। अगर उनका समय नहीं मिलेगा तो डिप्टी सीएम से इसको बंटवाया जाएगा। ज्वाइनिंग लेटर बांटना कोई इतनी, इतना बड़ा काम नहीं। ज्वाइनिंग लेटर बांटने के लिए मुख्यमंत्री को आना पड़े, ऐसा कोई काम नहीं है। लेकिन अपने कार्यों का प्रचार करना चुनावी टाइम पे, यह सरकार को अच्छी तरह से आता है। तो बस आप लोगों की जो मनोदशा है उसको समझा जा सकता है, उस पर बस केवल इतना ही कहा जा सकता है कि दो चार दिन और इंतज़ार कीजिए, उसके बाद आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और कुछ और चर्चा करते हैं।